वैसे देखा जाए तो अक्षय कुमार की फिल्म सूर्यवंशी से शुरुआत होने वाली है सिनेमा घर खुलने के बाद, जब फिल्मों को रिलीज़ किया जाएगा। लेकिन बैक टू बैक छः ऐसी फिल्में हैं जो एक के बाद रिलीज़ होती ही रहेंगी। करेंगे उसी फिल्मों के बारे में बात, लेकिन उससे पहले मैं हूं जानवी, welcome करती हूं Bollywood Tashan की तरफ से। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि अब खबरों का सिलसिला ऐसे ही चलने वाला है। bollywood इंडस्ट्री में एक बार फिर से बाहर आ गई है, सारी फिल्मों की लगभग रिलीज डेट आउट हो चुकी है। अगर हम बात करें तो एक लाइन से लगातार छह फिल्में रिलीज होने की कगार पर हैं, जिसमें शामिल है सबसे पहले Christmas 2021 के लिए रणवीर सिंह की फिल्म 83 और उसके अलावा अल्लू अर्जुन स्टारर फिल्म पुष्पा, जिसे Christmas 2021 के लिए सेट किया गया है। इसके बाद 31 दिसंबर को शाहिद कपूर की आने वाली फिल्म जर्सी को रिलीज किया जाएगा। गंगूबाई काठियावाड़ी 6 जनवरी 2022 में आ रही है। राधे श्याम 14 जनवरी 2022 में आ रही है और इसके साथ ही पृथ्वीराज आ रही है 21 जनवरी 2022। तो यानी कि ये कुछ ऐसी फिल्में हैं जो बैक टू बैक एक दो दिन बाद ही, कुछ दिन बाद ही रिलीज़ होती हुई दिखाई देंगी और ये सारी फिल्में हमें बेहद पसंद आने वाली है क्योंकि इतने समय से सिनेमा घरों में सुनसान सा माहौल था, लेकिन अब फिल्म मेकर्स भी खुश हैं, ऑडियंस भी बहुत खुश हैं और जो bollywood एक्टर्स और एक्ट्रेसेस हैं वो भी बहुत ज़्यादा खुश हैं क्योंकि इतनी सारी मिन्नतों के बाद, इतने सारे बुरे वक्त के बाद एक अच्छा दौर शुरू हुआ है फिल्म इंडस्ट्री का। सिनेमा घरों पर जब ताला लग गया था तो लगभग एक तरीके से सारी चीज़ें खुल गई थी, लेकिन सिनेमा घर बंद थे। अब जो है सिनेमा घर खुल रहे हैं। 22 अक्टूबर से मुंबई महाराष्ट्र में सिनेमा घर खुलने जा रहे हैं। बाकी जगह पर ऑलमोस्ट खुल चुके थे 50% ऑक्यूपेंसी के साथ। मुंबई महाराष्ट्र में 22 अक्टूबर से खुल रही हैं। तो जब से ये अनाउंसमेंट हुई है, एक के बाद एक फिल्मों की रिलीज डेट रिवील कर दी गई है, जिसमें से बहुत सारी फिल्मों की रिलीज डेट के बारे में बातचीत भी कर चुके हैं। फिलहाल कमेंट सेक्शन में आप बताएं अपनी राय और कर दीजिए Bollywood Tashan को सब्सक्राइब।